जार्खन के बेरुजगार U.A. अब बेचेंगे सराब जार्खन सरकार पढ़े लिखे बेरोज़गारों के लिए सराभ बेचोहने की बहाली निकाल रही है और इस बहाली के लिए मैट्रीक और इंटर की पढ़ाई कर रहे हैं मौसम विभाग के अनुसार जहरखन के उपर एक निम दबाव का शेतर बन रहा है इससे कई जीलो में मौसम का मिजाज एक इस अपरेद से बदल सकता है बतादे संथाल परगना और मद्द जहरखन में कहीं कहीं बादल और गर्जन के साथ हल्की बारिस हो सकती है इससे लोगों को गर्मी से रात मिल सकती है हलाकि पलामू परमंडल में गर्मी का कहर जारी रहने और लू भी चल लेगी मौसम बेग्यानी अभिसेक अनन्द के अनुसार जहरखन में एक साइक्लोनिक सेर्कुलेशन बन रहा है इससे बना एक टर्फ पच्छिम से असम की उर्चा रहा है इससे 22 अपरेल तक हलके से मद्दर्ज की बारिस हो सकती है जहरखन में चोकिदार न्यूकती निमावली का गजट जारी राजवेपाल द्वारा गिरी विभाग द्वारा चोकिदार सनवर्ग की भरती सेवा सर्तों यों प्रोनाती से समधित निमावली की स्विक्रिती के बाद 7 अपरेल 2015 को अधिस सूचना जारी की गई लेकिन इस अधिस सूचना का गजट 7 साल बाद 13 अपरेल 2022 को जारी किया गया है इस निमावली को जहरखन चोकिदार सनवर्ग निमावली 2015 कहा गया है इसमें कहा गया है कि गजट में परकाशन के 33 से निमावली लागू होगा इस निमावली के तहट चोकिदार के नियुक्ति योंपरोनाती के अनुसंसा उपायुक्त के अध्यक्तावाली कमिटी करेगी सरकारी स्कूलों को नीजी हाथों में सोपने जा रही है मंत्य सरकार शिक्षा में सुधार कीजिये वरना सरकारी स्कूलों को सौप देंगे नीजी हाथों में जार्कान की सिक्षा मंतरी जगनात मतो का लगातार खराब हो रही सिक्षा ब्यवस्था पर बड़ा ब्यान सामने आया है बीते दिन बोकारों में मुख्य मंत्री हमान सुरेन की सरकार के सिक्षा मंत्री ने बच्चों की कौमतर पढ़ाय लिखाई का अस्तर जाचने के बाद सिक्षा भी भाग और सिक्षकों को जम का हड़काया उन्होंने साफ सभ्दों में कहा कि सिख्षा में सुधार की बहुत गुन्जाइच बाकी है ऐसे में अगर आप सरकारी इस्कूलों को बेहतर नहीं बना सकते तो सरकार इन इस्कूलों के निजी हातों में सौप देगी ताकि बचों को सुनायरा भववी से दे सके आईसे में हमें आप कमेंट बक्स में बता है कि क्या सरकारी स्कूलों को नीजी हाथ में सोपने से सिक्षा में सुधार हो सकता है या नहीं केंद्रिये मादमिक सिक्षा बोर्ड 26 अप्रेल 2022 से दसवी और बराहमी की बोर्ड परिक्षा आयोजीत करने के लिए पूरी तरह तयार है अब तक जनकारी की मताबिक छात्रों को अपने स्कूल से हट कर दूसरे परिक्षा केंद्र पर ओफ लाइन मोड में परिक्षा देनी ह सिबीसी टर्म 2 एड्मिक कार्ड 2022 जारी कर दिये गा हैं सिबीसी काक्षा दोस्वी और बराहमी टर्म 2 पर इक्षा के लिए अधिकारिक वेप साइट सिबीसी.gov.in पर बिते दिन रोल लंबर और एड्मिक कार्ड जारी किया गया है कुरोना की चौथी लहर के बीच बिहार में बुस्टर डोज फिरी जार्खन में देने पढ़ेंगे पैसा बिहार ने 18-69 वर्ष के अपने नागिरिकों को अपने खर्च पर कुरोना टिका की सतर्कता डोज यानि बुस्टर डोज देने का निना लिया है अभी केंद्र से मिलने वाली बैक्सिन से ही सरकारी टीका केंद्रे में टीका करन किया जाएगा जार्खन में पिल हाल गिने चुने सरकारी एस्पतालों में ही सतरकता डोज 375 रुपे के भुगतान पर लगाई जा रही है अधिस्तांग के जीले में तो अभी तक एक भी अस्पताल में असुविदा उपलब्द भी नहीं हो सकी है योजनाओ की लेप्स रासी अब बैंको में नहीं होगा जामा जारखन सरकार ने योजनाओं की लेप्स रासी बैंकों में जमा नहीं कराने का निर्देश जारी किया है महालेखाकार की अपती के बाद बीत विभाग ने इस समध में सभी जीलों को निर्देश जारी किया है बित विभाग ने अपने निर्देश में पता दिकारियों के हिदायत दी है कि रासी बैंकों में जमा कराने की बज़ाए राज कोस में जमा करा है बैंकों में योजनाओ का लेप्स पैसा जमा कराना बिती है अनुसासन हिंता है ज्यार्खन के तीन जीलों में बच्चों को मानक के अनुरूप नहीं मिल रहा मिड्डे मील ज्यार्खन के तीन जीलों के कई इस्कूलों में बच्चों को दिये जा रहा मद्याहन भोजन मिड्डे मील मानक के रूप में नहीं पाया गया है इन में राची हजारी बाग एवं खुटी जीला सामिल है इन स्कूलों में भोजन के नमून की जाच में उसमें पोशक तत्वक की बैल्यू कम मिली जार्खन मद्यान भोजन प्राधिकरन की निदेशक कियन कुमारी ने इन जीलों के जीला सिक्षा दिशकों को पत्र बेच कर इसकी जनकारी देते हुए इसकी जाच कर परतिवेदन उपलफ्त कराने को कहा साथ ही हिदायत दिया कि इसकी पूर्णाविर्यती न हो जार्खन सरकार की योजनाव का होगा यूनिक आईडी नमबर जार्खन सरकार की योजनाओ का भी यूनिक आईडी नमबर होगा स्वास्त विभाग से इसकी सुरुवात होई है इसके तहद पर तेक स्वास्त योजनाओ को निधारित पैटर्ण के अनुसार पाचान संक्या दी जाएगी ताकि उनकी ओनलाइन अपनाई दोनों माध्यमों से निग्रारी हो सके स्वास्त विभाग के अपर मुक्स चीव अरुन कुमार सिंग ने योजनाओ को पाचान नमबर देने से समधित विस्तित दिशा निग्देश जारी कर दिया है रांची के मांडर टोल पलाजा में हंगामा है एक कार चलक और उसकी पत्नी से दुर्वेवार करने क्या रोप में लोगों ने हंगामा किया हंगामे के बाद टोल्ट टैक्स वसुली का कारबाधित हुआ वहाई हंगामे के जनकारी मिलते ही पूलिस मौके पर पहुंच ची है उधर मुख्यमंत्री हमास्ट्रेन की महारूपी सोरेन की तवियत खराब हो गई है बुद्धवार को उनको अस्पताल में भरती कराया गया है चिकित्चक के मताबिक बलड प्रेसर बढ़ने और उल्टी की समस्या अगबाद अस्पताल में भरती किया गया है हलाकि आल्टा साउंड सहीत जाच रिपोर्ट नॉर्मल आई है